हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियो को मिस न करने के लिए बेल आइकन दबाएं। तो आज जो हम चैप्टर करने वाले हैं, chapter number three, why do we need a parliament, कि हमें संसद की ज़रूरत क्यों है, इसी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं और बहुत सी बातें आपको यहाँ पर सीखने को मिलेंगी। तो आपने हमारे साथ बने रहना है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो हमें अपनी जो भी संसद है इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? तो क्योंकि हम जो भी हमारे यहाँ सरकार बनती है तो वो सरकार किसका आईना होती है, किसका रिफ्लेक्शन होती है, वो हमारे लोगों का ही होता है। क्योंकि हम जो भी प्रतिनिधि चुन के भेजते हैं वही बाद में ग्रुप बनाकर सरकारें बनाते हैं। तो इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, ये जो प्रक्रियाएँ होती हैं वो कैसे कैसे होती हैं और ये जो संसद है वहाँ पर नियम कानून कैसे बनाए जाते हैं, जो भी बिल पास किए जाते हैं, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे कि वहाँ पर सीट कितनी होती है, लोकसभा में कौन कितनी सीट होती है, राज्यसभा में कितनी सीट होती है। तो इन सभी बातों को हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर क्वेश्चन आता है कि वाई शुड पीपल डिसाइड, कि जो लोग हैं वो क्यों डिसाइड करेंगे। तो जैसा ऐसा कि आपको पता है कि जब 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हमारा जब देश आज़ाद हुआ था, जब हमें आज़ादी मिली थी, तो लोगों ने बहुत ज़्यादा संघर्ष किया था, ठीक है। तभी से लोगों को विश्वास हो गया कि जो यहाँ पर लोग हैं जितना ने संघर्ष किया है, इन सभी की भागीदारी है, तो इनको सभी को हमें समान हक मिलना चाहिए कि सभी को हमें एक पार्लियामेंट की ज़रूरत है जहाँ पर अपनी बातों को रखा जा सके। तो यहाँ पर क्या हुआ था कि यहाँ पर जितनी भी स्ट्रगल की गई थी, इन्होंने ये जो संघर्ष किए गए थे, they were inspired by the ideas of freedom, equality and participation in decision making, ठीक है। तो इससे क्या हुआ था कि यहाँ पर फ्रीडम, इक्वालिटी एंड पार्टिसिपेशन के आइडिया से इन्होंने संघर्ष में बहुत ही तेज़ी से भाग लिया था। और कॉलोनियल रूल में जो लोग रहा करते थे वो सिर्फ डर कर रहा करते थे, किससे? ब्रिटिश गवर्नमेंट से। जैसा कि आपको पता है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट, ठीक है, जो अंग्रेज अंग्रेज़ थे वो हम पर अधिकार किया करते थे, तो वो हमें अपने जो डिसीजन थे वो हमें डिसीजन नहीं लेने दिया करते थे। जैसे कि आपको पता होगा पहले वोट देने का भी अधिकार सिर्फ कुछ लोगों को ही हुआ करता था। यूनिवर्सल अडल्ट सफराज ये बहुत ही कम लोगों को मिला हुआ था। मतलब ये कि जो हमें वोट देने का अधिकार था वो सिर्फ कुछ लोगों को ही था, जैसे कि अमीर होगा, पढ़ा लिखा होगा, तो उन्होंने बहुत सारे पैमाने रखे हुए थे, जिससे के कारण क्या हो रहा था कि हम अपनी बातों को सामने रख नहीं पाते थे। इससे क्या हुआ, but they faced grave danger if they try to criticise this decision, कि अगर कोई भारतीय उनकी आलोचना करता था, क्रिटिसिज्म करता था, तो उन्हें उन्हें बहुत ही ज़्यादा डराया धमकाया जाता था। मतलब कि उनकी आवाज़ को पूरी तरह से दबाने की कोशिश की जाया करती थी भारतीय जो लोग हुआ करते थे। तो इससे क्या हुआ, freedom movement change this situation, कि बट ये जो आज़ादी के जो आंदोलन चलाए गए उसने इस स्थिति को बदल के रख दिया था। और जो राष्ट्रवादी लोग थे, जो नेशनलिस्ट थे, उन्होंने क्या करना कर दिया, उन्होंने शरेआम ही ओपनली ब्रिटिश सरकार को क्या करना शुरू कर दिया, उनका उनकी क्रिटिसिज्म करनी शुरू कर दी, उनकी आलोचना करनी शुरू कर दी। किसने?
जितने भी राष्ट्रवादी नेता भारत में होते थे। और उसके बाद क्या हुआ कि जो उस टाइम पे इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई थी, आपने इसको याद रखना है, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है जो अभी हमारे भारत में है, आपको पता ही है, ठीक है, जो कांग्रेस नेशनल पार्टी है वो सबसे पहले यही पार्टी बनी थी 1885 में, ठीक है, क्योंकि ये वहाँ पर इसमें बहुत ज़्यादा नेशनलिस्ट नेता हुआ करते थे। तो ये जब पार्टी बनी इसके बाद क्या हुआ, इन्होंने डिमांड करनी शुरू कर दी कि हमें ना लेजिस्लेचर असेंबली दी जाए, कि यहाँ पर इलेक्टेड मेंबर हैं, यहाँ पर जितने भी लेजिस्लेचर असेंबली तो वहाँ पर थी कि जितने भी यहाँ पर मेंबर होंगे उसमें हमें भी इलेक्शन इलेक्टेड किया जाए, कि हमें भी उसमें मेंबर की सीट दी जाए। जिसके क्या हुआ तो यहाँ पर हम बजट को डिस्कस कर सकें और बहुत सारे वेरियस क्वेश्चन थे वहाँ पर हम पूछ सकें। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 में उन्होंने कहा कि चलो ठीक है, ठीक है, कि सम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन के उन्होंने कुछ हमें अधिकार दे दिए, बट वो नाम मात्र के ही अधिकार थे, उसमें ज़्यादा कुछ हमें मिला नहीं था, सिर्फ वो नाम के ही थे। So while this early legislature under the British government were in response to the growing demand of the nationalist, कि ये जो इसमें जो लेजिस्लेचर में, ठीक है, लेजिस्लेचर के अंदर जितने भी वहाँ पर लोग आए थे वो सभी इस राष्ट्रवादी कारणों, जो राष्ट्रवादी यहाँ पर जो आंदोलन चल रहे थे उसका ही नतीजा था। तो क्या हुआ, फिर भी वो बहुत ज़्यादा लोगों को वहाँ पर वोट देने का अधिकार नहीं दिया करते थे। कौन? अंग्रेज हमें वहाँ पर। तो हमने चैप्टर फर्स्ट में भी पढ़ा था कि ब्रिटिश ब्रिटिशर्स थे जो अंग्रेज़ थे, हम पर उन्होंने कैसे अधिकार किया था, कितना राज किया इतने सालों तक। तो इससे हम भारतीय लोगों ने बहुत कुछ सीखा था, तो इसलिए हम अपने मन में कोई डाउट नहीं लाना चाहते थे। तो इसलिए हमें पा, पार्लियामेंट में बहुत सारे अधिकार दिए गए, जैसे कि हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं हम अपने पार्लियामेंट में, ठीक है, जो भी हम रिप्रेजेंटेटिव चुनकर भेजेंगे वो क्या करेंगे, जो जिस जो भी प्रतिनिधि होंगे वो वहाँ पर डिसीजन मेकिंग में क्या करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे। बट उनको चुनकर तो हम ही भेज रहे हैं, तो वो इनडायरेक्ट वे में हमारे डिसीजन ही ले रहे हैं जो हमारे हित में अच्छे होंगे। तो आज़ादी के टाइम पे, ठीक है, आज़ादी जब मिलने वाली थी, we were going to going to be citizen for a free country, कि हम अब आज़ाद देश के नागरिक बनने वाले थे। इसका मतलब क्या था कि इसका मतलब ये नहीं है कि जब उस टाइम पे सरकार बनेगी तो वो अपनी मनमर्जी करेगी, ठीक है, कि वहाँ पर भी हमें राइट्स काफ़ी दिए गए कि जो सरकार बनेगी उस टाइम पे वो सेंसिटिव होगी, कि हमारी जो भी मांग है, ठीक है, जो भी हमारी ज़रूरतें हैं उनको वो पूरा करेगी। और ये जो सपना था, ठीक है, जो भी फ्रीडम स्ट्रगल थी, जो भी आज़ादी के लिए जो भी संघर्ष किया गया, तो ये constitution of India that laid down the principle of universal adult franchise, कि इसमें हमने हमको उन्होंने क्या दिया कि यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज दिया कि हम सभी को वोट देने का अधिकार था। उस टाइम पर ट्वेंटी वन एज हुआ करती थी, ठीक है, फिर बाद में इसको अठारह एज कर दिया गया था, ठीक है, एज थी जो। तो जब ये हमारा देश जब आज़ाद हुआ था 1947 में, तब हमारे देश की लिटरेसी रेट सिक्स प्रतिशत ही थी, ठीक है। तो उस टाइम पे ना यूरोपियन में, ठीक है, वेस्टर्न मीडिया में बहुत ही क्रिटिसिज्म हो रही थी भारत की, कि ये लोग कहता है कि उन्होंने कहा कि ये लोग उस देश को वोट देने का अधिकार दे रहे हैं, उन लोगों को सरकारें चुनने का अधिकार दे रहे हैं जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं। अगर आप आज की सिचुएशन से उसको कंपेयर करो तो क्या ये आपको बात सही लगती है? और आज उसी बात की सब लोग प्रेस करते हैं कि हाँ अभी अच्छा है कि सभी को वोट देने का अधिकार है। अगर आज वही वोट देने का अधिकार ना होता तो भारत की छवि, जो कि भारत की इमेज है सारे वर्ल्ड वर्ल्ड में, वो बहुत ही अलग होती। तो उस टाइम पर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा था कि हम तो सभी को राइट देंगे, अठारह एज के जितने भी हैं, ट्वेंटी वन एज उस टाइम पे दिया था कि जितने भी हैं उन सभी को वोट देने का अधिकार होगा। और यहाँ पर एक और बात है कि जो ईवीएम का जो इस्तेमाल किया गया था सबसे पहले लोकसभा के चुनाव के लिए, वो 2004 में यूज़ किया गया था। ये क्वेश्चन पीटेट में भी पूछा जा सका जा चुका है। ईवीएम में अभी लास्ट ईयर ही पूछा गया था कि 2004 में इसका यूज़ किया गया था। कब? लोकसभा इलेक्शन के लिए। क्यों यूज़ किया गया था? क्योंकि इससे जो पहले बैलेट पेपर का इस्तेमाल किया जाता था उसमें क्या होता था कि कागज़ जो होता था उसका इस्तेमाल करते थे, तो उसकी वजह से बहुत सारा पेपर यूज़ होता था। तो इससे यहाँ पर इन्होंने लिखा भी हुआ है कि यहाँ पर लगभग डेढ़ लाख जो पेड़ थे उनको काटा जाता था, ठीक है, इलेक्शन के टाइम पे, और आठ हज़ार टन का लगभग पेपर उसमें इस्तेमाल किया जाता था। तो जब 2004 में इन्होंने ईवीएम का यूज़ किया तब जाकर ये था, ये इसको कम कर दिया गया, ठीक है। तो मतलब कि ये सेविंग बहुत कर ली। और सबसे पहले, ठीक है, जो स्टेट इलेक्शन हुई थी, ये आपकी किताब में तो नहीं दिया, बट वो 1999 में हुई थी गोवा में, ठीक है। इससे पहले भी काफ़ी एक बार जो कोर्ट था, जो भी हमारे कोर्ट थे, अदालतें थी, उन्होंने एक बार रोक भी लगा दी थी कि आप ईवीएम का यूज़ नहीं कर सकते। फिर बाद में उसको ओवर रूल किया गया। फिर ये जो फर्स्ट स्टेट इलेक्शन हुए थे वो 1999 में गोवा में हुए थे, ठीक है, आपने इसको याद रखना है। अब इसके बाद पीपल एंड देयर रिप्रेजेंटेटिव्स की जो लोग और उनके जो प्रतिनिधि होते हैं उनके बारे में देखेंगे कि सबसे पहले ये जो प्रतिनिधि होते हैं वो चुनकर कैसे जाते हैं। तो अगर आपने आपने सारी वीडियोस देखी देखी हैं तो उसमें आपने देखा होगा कि हम हमने उसमें हिमाचल प्रदेश का पढ़ा था कि वहाँ पर जो राज्य सरकारें होती हैं वो कैसे काम करती हैं। तो इसी तरह ये दूसरा सिस्टम भी होता है कि इसमें जो प्रतिनिधि होते हैं उनको चुनकर लोग भेजते हैं, ठीक है। तो वो जब भी उनको उनको चुनकर भेजा जाता है तो वो वहाँ पर अपने फैसले लेते हैं। आपको यहाँ पर एक पिक्चर भी दिखाई दे रही होगी जो कि हाथी पर चढ़कर जा रहे हैं, जो भी वहाँ पर लोग हैं, ये इलेक्शन करवाने जा रहे हैं, ठीक है। अब ये हमारी पार्लियामेंट, ठीक है, ये हमारी पार्लियामेंट है। और पार्लियामेंट में यहाँ पर एक आपको दिखाई दे रहा होगा फर्स्ट इमेज। फर्स्ट इमेज कौन सी है? पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, संसद है। Is supreme law making institution. को यहाँ पर जो कानून, नियम कानून यहीं पर बनाए जाते हैं। कहाँ पर? इस पार्लियामेंट में, संसद में। यहाँ पर जो आपके नियम कानून है कैसे बनाए जाते हैं। तो यहाँ पर दो हाउस होते हैं, एक तो होता है राज्यसभा, एक होता है लोकसभा, ठीक है, राज्यसभा और लोकसभा। और जो राज्यसभा होती है उसको हम काउंसिल ऑफ स्टेट्स कहते हैं। और यहाँ पर जो मैक्सिमम संख्या होती है वो कितनी होती है? जो टोटल स्ट्रेंथ होती है, वैसे मैक्सिमम तो राज्यसभा की, ठीक है, मैक्सिमम यहाँ पर जो राज्यसभा होती है उसके मैक्सिमम कितनी सीट्स होती हैं? मैक्सिमम होती हैं 250। बट आपने इसको नहीं याद रखना, अभी प्रेजेंट में 245 है। अगर एग्जाम में आएगा तो आपने 245 लिखना है और आपने इस बात का ध्यान रखना है कि वहाँ पर उन्होंने मैक्सिमम लिखा है या फिर प्रेजेंट लिखा है। अगर उन्होंने नॉर्मली पूछ लिया तो आप 245 लगाकर वहाँ पर आ सकते हैं, अगर उन्होंने मैक्सिमम पूछ लिया तो आप 250 लगा देना।
जैसे कि वहाँ पर 245 वहाँ पर सीट्स होती हैं। अगर वही हम बात करें लोकसभा की, तो लोकसभा में कितनी सीट्स होती हैं? 545 होती हैं। और इसमें आपने एक और बात याद रखनी है कि जो लोकसभा है, ठीक है, इसमें लोकसभा में कुछ नॉमिनेट भी किए जाते हैं, कुछ मेंबर्स होते हैं, जो कुछ सांसद होते हैं, उनका सीधा राष्ट्रपति के द्वारा नॉमिनेट कर दिया जाता है। वो कितने होते हैं? तो लोकसभा में होते हैं वो दो, ठीक है, और वो राज्यसभा में कितने होते हैं? राज्यसभा में वो बारह होते हैं। और जो राज्यसभा होता है उसमें जो चेयरपर्सन होता है, ठीक है, जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है, वो कौन होता है? वो होता है हमारा वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है। कौन होता है वो? वाइस प्रेसिडेंट होता है। तो आपने इसका, इसको याद रखना है। तो सबसे अब, अब शुरू करते हैं। जो राज्यसभा होता है उसमें टू फोर्टी फाइव संख्या होती है, उसको उसकी अध्यक्षता वाइस प्रेसिडेंट करते हैं, जो उपराष्ट्रपति होते हैं भारत के। और जो लोकसभा होती है वहाँ पर कितनी सीट्स थी? 545 थी, ठीक है। वैसे तो 543 होती है। अगर हम वही दो, जो दो सीट्स होती हैं उनको कौन चूज करता है? उनको सीधा नॉमिनेट किया जाता है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा। तो कितनी होगी ये? इसकी ये होगी 545 होगी। अब देखेंगे कि रोल ऑफ पार्लियामेंट की जो पार्लियामेंट होती है इसके क्या क्या रोल होते हैं। तो 1947 के बाद जब ये पार्लियामेंट बनी थी तो जो हमारी पार्लियामेंट है ये क्या है? ये एक्सप्रेशन है। किस चीज़ का एक्सप्रेशन है? जो हमारे लोगों का जो विश्वास है हमारी डेमोक्रेसी में, ये उसी का एक्सप्रेशन है। और यहाँ पर जो आपको पता ही है कि these are participation by the people in decision making process and the government by consent, कि यहाँ पर सभी लोगों की सहमति से यहाँ पर जो भी नियम कानून होते हैं वो बनाए जाते हैं। क्योंकि जितने भी सांसद हैं, जितने भी राज्य राज्यसभा में या फिर लोकसभा में जितने भी लोग चुनकर जा रहे हैं, उनको कौन भेज रहा है? उनको हम ही तो वोट देकर भेज रहे हैं, ठीक है। तो वो हमारे द्वारा ही वो चुने गए लोग हैं और वो चुन गिने चुने लोग ही वहाँ पर नियम कानून बनाते हैं। और आप एक बात और याद रख सकते हैं, इसलिए हम इसको इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी कहते हैं, ठीक है। अगर आपको आ, कोई कानून बनाना है तो क्या आप बनाएंगे? आप तो नहीं बनाएंगे कोई कानून, तो ये लोग बनाते हैं ना, जो जिनको हम सांसदों को चुनकर भेजते हैं। तो ये वैसे ये किताब में नहीं लिखा, फिर भी आप इसको याद कर सकते हैं कि ये इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी, हम भारतीय जो भारत की जो डेमोक्रेसी है वो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी है। और यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो भी बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए यहाँ पर डायरेक्ट डेमोक्रेसी करी भी नहीं जा सकती। तो यहाँ पर the parliament in our system has a immense power, कि यहाँ पर हमारी जो पार्लियामेंट है इसके पास बहुत सारी पावर्स हैं। जैसे कि यहाँ पर जो रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल होते हैं, इसके इसी के कारण यहाँ पर बहुत सारी पावर होती है, क्योंकि इन लोगों को हमने ही चुनकर भेजा है। Election to the parliament and held in a similar manner as they are the state legislature, कि जैसे हमने स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में पढ़ा था ना कि जो राज्य सरकारें होती हैं, ठीक है, जो विधानसभा होती है उसमें कैसे लोग चुने जाते हैं, कैसे उनकी जवाबदेही बनती है। तो हमने जब प्रीवियस वीडियो में, ठीक है, सेवन्थ क्लास की पॉलिटी में हमने चार पांच एम एल एस के हमने पढ़े थे ना कि फर्स्ट एम एल ए क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि हमारे गांव में पानी की नहीं सुविधा हो रही, आप क्या कर रहे हैं, आपकी सरकार जवाब दे। दूसरों ने कहा कि इतनी इस बीमारी के कारण इतने लोग वहाँ पर मर चुके हैं कि आप जो भी हेल्थ मिनिस्टर हैं प्रेजेंट सरकार में, ठीक है, वर्तमान सरकार जिसकी भी है, आपकी जवाबदेही बनती है तो आप जवाब दें। फिर उनकी गवर्नमेंट गवर, गवर्नमेंट का एक मिनिस्टर खड़ा हुआ और उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये जो मेरे साथी हैं ऐसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। तो ये इससे क्या पता लग रहा है, इससे हमें ये सीखने को मिल रहा है कि इनकी जवाबदेही बनती है, ठीक है, लोगों को, कि ये हमें, क्योंकि जो लोग वहाँ पर क्वेश्चन पूछ रहे हैं उनको भी हमने ही भेजा है ना, ठीक है, हमने ही उनको चुनकर भेजा है, तो उनकी जवाबदेही बनती है। और यहाँ पर जो लोकसभा है is usually elected once every five year, कि जो लोकसभा का जो कार्यकाल है, ठीक है, जो लोकसभा में जो लोग चुनकर जाते हैं वो कितने टाइम के लिए चुनकर जाते हैं, लोकसभा में लगभग पाँच साल के लिए चुनकर जाते हैं। अगर वही हम राज्यसभा की बात करें, ठीक है, ये कितने, ये लोकसभा की फाइव ईयर है, और अगर हम वही राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा में लगभग छः साल के लिए लोग वहाँ पर चुनकर जाते हैं। और इस जो पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट के जो अंग हैं वो कौन कौन से हैं, पार्लियामेंट कौन कौन सी चीज़ों से मिलकर बनता है, तो सबसे पहले आपने याद रखना है, एक तो हो गया लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस प्रेसिडेंट, ठीक है। प्रेसिडेंट लोकसभा या राज्यसभा के मेंबर तो नहीं होते, बट इसका पार्ट होते हैं, ठीक है। आपने इसको याद रखना है कि कई बार ये भी एग्जाम में पूछता है कि इनमें से कौन सा जो एलिमेंट है या फिर मेंबर की पार्ट नहीं है। तो जो प्रेसिडेंट है लोकसभा और राज्यसभा के पार्ट होते हैं, ये तीनों मिलकर पार्लियामेंट बनाते हैं। तो जैसे कि अगर लोकसभा या राज्यसभा में अगर कोई भी इन्होंने सेशन शुरू करना है तो वो प्रेसिडेंट की मर्जी से ही शुरू होता है कि प्रेसिडेंट की परमिशन लेनी पड़ती है, तभी जाकर वो शुरू करते हैं। और जो country is divided into numerous constituency के जो निर्वाचित क्षेत्र होते हैं जो भारत के, वो बहुत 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 भागों में बांटे गए होते हैं। तो इन्हीं से हर जगह से वो जो उम्मीदवार होते हैं वो चुनकर आते हैं और इसको लोकसभा या राज्यसभा को फिर वो चलाते हैं। तो ये जो कैंडिडेट होते हैं जो जीतते हैं, ठीक है, तो उन सभी का ग्रुप होता है, वो जिस भी पार्टी को बिलोंग करते हैं तो वो सभी मिलकर अपनी सरकार को बनाते हैं। जैसे कि आपको ये भी आपने याद रखना है कि जो 2019 के चुनाव हुए थे, जो फिलहाल अभी हाल ही में हुए थे ना चुनाव, कि अभी अभी थोड़ा अभी साल भी बड़ी मुश्किल से ही हुआ है कि जो अभी एक साल पहले जो भी चुनाव हुए थे उसमें जो भारतीय जनता पार्टी थी उसने वो वो जीती थी। तो जिसके अभी प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी हैं, तो ये 303 इन्होंने सीटें जीती थी। तो ये जो इलेक्शन हुई थी ये कौन सी लोकसभा थी, ये सतारहवीं लोकसभा की इलेक्शन थी। आप आपने इसको बात को बड़े ध्यान से याद रखना है कि ये सतारहवीं लोकसभा के इलेक्शन थे मई 2019 में, ठीक है। और इसके बाद तो सबसे ज़्यादा पार्टी, हमने कुछ प्रीवियस चैप्टर में अपोजिशन पार्टी के भी बारे में पढ़ा था कि सबसे ज़्यादा पार्टी जिसने सबसे ज़्यादा वोट लिए हों उसको हम अपोजिशन पार्टी कहते हैं। किसके? जो जीतने वाले के खिलाफ, जैसे कि यहाँ पर बीजेपी के यहाँ पर सबसे ज़्यादा, बाकी पार्टियों से सबसे ज़्यादा इन्होंने लिए हैं ना आईएनसी ने, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने, तो इनके 52 वोट्स यहाँ पर हैं, ठीक है, और बीजेपी के 306। तो ये विनिंग पार्टी है, रूलिंग पार्टी है, और ये अपोजिशन पार्टी है, 52 जिनके पास है। अब ये सब भी बाकी भी हैं जितनी पार्टीज़ हैं, बट ये इसको हम मेजर अपोजिशन कहेंगे। अब देखेंगे कि ये जो पार्लियामेंट होती है इसकी इसका और क्या क्या काम होता है कि जो नेशनल गवर्नमेंट होती है उसको चुनने का भी ये काम करती है। अब ये कैसे करती है, जैसे कि पार्लियामेंट ऑफ इंडिया है, तो यहाँ पर हमने अभी डिस्कस कर ही लिया कि जो इसका पार्ट होते हैं वो कौन कौन होते हैं, प्रेसिडेंट होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा, ये तीनों मिलकर क्या बनाते हैं, पार्लियामेंट बनाते हैं। तो ये जो लोकसभा इलेक्शन है, लोकसभा के इलेक्शन के बाद यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर कितने एम पीज़ हैं, कितने सांसद हैं, ठीक है। जब इलेक्शन हो जाती है तो इसमें हम सभी की छटाई कर देते हैं, ठीक है। सबकी छटाई करने के बाद देखते हैं कि इसमें से कौन सा एमपी कौन सी पार्टी को बिलोंग करता है। तो वो देखेंगे लास्ट में कि कौन सी पार्टी ने सबसे ज़्यादा वोट जीते हैं, किस पार्टी के सबसे ज़्यादा सांसद हैं, तो इस हिसाब से उनको क्या बना दिया जाता है, उन्हीं की पार्टी फिर कोई अपना पर्सन चुन लेती है कि हम इनको प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे। तो वैसे यहाँ पर 543 इलेक्टेड होते हैं और दो एंग्लो इंडियन, जैसा कि मैं आपको पहले बता ही चुका हूँ। और इसमें जीतने के लिए लगभग आपको कितनी पार्टी चाहिए होती हैं, कितने आपको वोट चाहिए होते हैं, कितने सांसद होने चाहिए अगर आपको आ, सरकार चलानी है, तो आपको लगभग फिफ्टी प्रतिशत, फिफ्टी प्लस वन, ठीक है, फिफ्टी प्रतिशत प्लस वन आपको जो वोट का शेयर है, वोट का शेयर नहीं मतलब कि जितने भी सांसद हैं वो होने चाहिए। कितने कितने में से, 545 में से। तो यहाँ पर कितने बने हैं, 272, लगभग 272 आपके पास वोट जो भी हैं आपके सांसद होने चाहिए, जो मेंबर हैं वो उतने होने चाहिए, तभी आप सरकार बना पाएंगे। और कई बार आपने ऐसा देखा होगा कि जब भी सरकारें जब भी मेजोरिटी में ना आए, जैसे कि कई बार ऐसा भी तो हो सकता है कि ये 272 वोट्स जो मेंबर्स हैं वो किसी के भी ना बने, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कोएलिशन गवर्नमेंट कहते हैं, कोएलिशन फॉर्म्ड कहते हैं। जैसे कि मेजोरिटी पार्टी है, जैसे कि पिछले टाइम में जब भी हम देखें 2009 की बात करें तो यहाँ पर जो इंडियन नेशनल कांग्रेस थी, यहाँ पर इनको 207 मिले थे, ठीक है। और यहाँ पर बाकी सब पार्टीज़ हैं, आप अगर आप यहाँ पर निगाह मारेंगे तो आपको कोई भी पार्टी ऐसी नहीं दिखाई दे रही होगी जिनको वहाँ पर 272 वोट्स मिले होंगे। और 272 वोट जो हमारे सांसद हैं, सॉरी वोट्स नहीं, जो 272 यहाँ पर सांसद हैं, जो एमपीज़ हैं, तो किसी भी गवर्नमेंट को बनाने के लिए, किसी भी सरकार को चलाने के लिए आपको मिनिमम, ठीक है, आपकी सरकार अगर आप किसी स्पेसिफिक पॉलिटिकल पार्टी से हैं तो आपको लगभग 272 वोट्स सांसद चाहिए। तो यहाँ पर इनके तो 206 हैं, तो इन्होंने क्या किया, ये इन्होंने, ठीक है, सभी ने मिलकर अपनी एक पार्टी बना ली, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने क्या कहा कि हम ना गठबंधन की सरकार बनाएंगे, इसको कोalition फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं, जो कि हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत ही बुरी बात है। जैसे कि एक, एक मूवी में भी एग्जाम्पल है, तो वहाँ पर तीन बच्चे होते हैं, तो एक बच्चे के 99 आए होते हैं, तो एक और बच्चा वहाँ पर आता है, ठीक है, एक जो तीन बच्चे होते हैं वो आते हैं, कहते हैं कि हमारे हम भी हमने भी टॉप किया है कि क्योंकि सभी के thirty three thirty three thirty three marks होते हैं, ठीक है, तीन बच्चों के। तो उन्होंने कहा कि हमने भी टॉप किया है, क्योंकि आप समझ पा रहे हैं ना बात को कि वो वो क्या दर्शाने की कोशिश कर रहे थे कि अगर पॉलिटिकल पार्टीज़ में अलायंस करके अगर सरकारें बन सकती हैं तो हम ये जो तीन स्टूडेंट है thirty three thirty three thirty three marks करके हम टॉप क्यों नहीं कर सकते। तो आप समझ पा रहे होंगे आई होप। तो यहाँ पर और क्या हमें देखने को मिलता है कि जो वहाँ पर और फंक्शन होता है लोकसभा का, वो क्या होता है कि सेलेक्ट द एग्जीक्यूटिव. एग्जीक्यूटिव क्या क्या होता है, कल हमने देखा था कि जो एग्जीक्यूटिव होते हैं वो कार्यपालिका होती है, और कार्यपालिका का काम क्या होता है कि जितने भी नियम कानून हैं हमारे देश में उनको लागू करवाना होता है। जैसे कि यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है, जैसे कि हेल्थ मिनिस्टर हैं, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं, पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं, और एजुकेशनल मिनिस्टर हैं, फाइनेंशियल मिनिस्टर हैं। तो ये सभी क्या हैं, ये सभी एग्जीक्यूटिव का ही पार्ट हैं। तो इस इन्हें हम क्या कहते हैं, एग्जीक्यूटिव। वी हैव जो जिनकी सरकार होती है उसे हम एग्जीक्यूटिव कहते हैं, जो कि नियम कानून जितने भी हैं उनको लागू करवाने का काम करते हैं। और जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया होते हैं वो क्या होते हैं, लीडर होते हैं, ठीक है। जितने भी ये अभी हमने देखा था ना कि जितने भी ये पार्टीज थी जो भी जीत जाती है, ठीक है, 545 में से जिन्होंने भी जिन्होंने भी 272 वोट्स 272 एमपी से इनके ज़्यादा एमपी बन गए, तो ये क्या करेंगे, इनकी सरकार बन जाएगी। और इनके लीडर कौन होंगे, इनके लीडर होंगे प्राइम मिनिस्टर। और ये प्राइम मिनिस्टर ही जो कैबिनेट मिनिस्टर की जो पोस्ट होती हैं वो on the advice of president, ठीक है, प्रेसिडेंट की एडवाइस से वो उनको अपॉइंट करेंगे कि हमने ये हमने ये जो पोस्ट है वो हमने उनको देनी है। So the minister then take the charge of different areas of the government. तो फिर क्या करेंगे वो जो मिनिस्टर्स होंगे वो डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में जो भी चार्ज मिले होंगे, जैसे कि अभी हमने डिस्कस कर ही लिया कि हेल्थ, एजुकेशन, फाइनेंस, हमने कल भी बात की थी कि जैसे कि अभी नाम एक एग्जांपल ले लें कि निर्मला सीतारमन फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ठीक है, वित्त मंत्री हैं, तो उनके पास फाइनेंस मिनिस्ट्री है। तो ये कौन कौन देखता है कि ये हमारे प्राइम मिनिस्टर देखते हैं, किनकी एडवाइस से, प्रेसिडेंट की एडवाइस से। Often time in the recent part has been difficult for a single political party to majority that is required to form the government. वही हम अब हमने बात की थी कि जो कोएलिशन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है कि जब किसी भी पार्टी को 272 से ज़्यादा उनके सांसद ना बने, मेंबर ना बने, तो उनको गठबंधन की सरकार बनानी पड़ती है। तो अभी ये तो हाल ही में हुआ है ना कि मोदी गवर्नमेंट, जो भी बीजेपी गवर्नमेंट है, उनको three zero three hundred plus उनको जो सीट्स मिली थी, तो वो अपनी सरकार बना पाए थे विद अ ह्यूज मेजोरिटी। और यहाँ पर और क्या हमें हम देखने को मिलता है, जो राज्यसभा होती है, हमने ऊपर अब लोकसभा की तो बात कर ली और राज्यसभा की बात करते हैं कि जो राज्यसभा होती है पार्लियामेंट में, तो राज्यसभा भी किसी भी बिल को इंट्रोड्यूस कर सकती है और वो कानून बनाने के लिए। तो राज्यसभा में मेंबर कितने होते हैं, 233 होते हैं। कितने मेंबर, 233। और राज्यसभा के जो मेंबर होते हैं वो कैसे चुनकर आते हैं, ये 233 मेंबर्स टोटल नहीं होते, ये 233 वो होते हैं, इनको 12 जब इनमें प्लस कर देते हैं, क्योंकि हमने अभी डिस्कस किया था कि जो 12 मेंबर्स होते हैं, इनके जो 12 मेंबर होते हैं उनको जो राष्ट्रपति होते हैं वो उनको नामांकित करते हैं। तो ये 245 बन गए, इनको अपॉइंट करते हैं 12 को, और ये जो टू थर्टी, टू थर्टी थ्री होते हैं ये इलेक्ट, इलेक्ट होके आते हैं। तो ये कितने बन गए, 245 हो गए। और ये अलग-अलग राज्यों से चुनकर आते हैं, जैसे कि हमारे राज्यों से भी ये चुनकर जाते होंगे। तो ये वहाँ पर अपनी जो बात होते हैं, होती हैं हमारे एरिया की बात होती है, वो वहाँ पर उनको रखते हैं। और इसमें एक ख़ास बात यह है कि जो राज्यसभा होती है, राज्यसभा में कोई भी जो मनी बिल है उसको इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सकता, ठीक है। जो राज्यसभा है बाद में उसकी कॉन्सेंट तो चाहिए, मंजूरी तो चाहिए, अगर वो मंजूरी ना भी दे, ठीक है, मनी बिल की बात कर रहा हूँ मैं कि जितने भी धन बिल हैं उनको उनकी मंजूरी चाहिए होती है राज्यसभा की, बट ये इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते। बाकी कोई भी कानून वाले हैं, कोई भी कानून है, ठीक है, कोई भी बिल है, उनको ये इंट्रोड्यूस कर सकते हैं राज्यसभा, बट उनको नहीं इंट्रोड्यूस कर सकते। और इनका आपने, हमने देखा था कि इनका कार्यकाल कितना होता है, इनके लोगों का कार्यकाल, इनके जो मेंबर्स होते हैं इनकी टर्म होती है 6 ईयर। और ये क्या करते हैं, control, guide and inform the government. तो हमारी पार्लियामेंट जो होती है वो और क्या काम करती है, to control, guide and inform the government की उनको कंट्रोल में रखती है, उनको गाइड करती है और सरकार को बताती है कि ये काम नहीं हुआ। जैसे कि, अ, हमने जब प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा था कि जो हरियाणा में जो भी उनकी विधानसभा बैठक हुई थी तो उसमें सरकार से क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज़ थे, रीजनल पार्टीज़ के जितने भी अलग-अलग एरिया के जितने भी लोग थे, जितने भी वहाँ के एमपीज थे, वो क्या पूछ रहे थे, एमएलए थे, वो पूछ रहे थे कि हमारे यहाँ पर काम क्यों नहीं हुआ। तो सरकार की जवाबदेही बन रही थी और वहाँ पर सरकार कंट्रोल में आ रही थी कि सरकार अपनी मनमर्जी से कोई भी वहाँ पर काम नहीं करवा सकती। तो हमें ये भी देखकर पता लगता है कि कंट्रोल और गाइड इन्फॉर्म द गवर्नमेंट कि इनसे हमें सरकार को थोड़ा सा अपने कंट्रोल में रखते हैं। तो यहाँ पर हम सरकार से क्वेश्चन पूछते हैं जो कि बहुत ही क्रूशियल टास्क है, क्योंकि इससे सरकार की जवाबदेही बनती है। और ऐसा, वैसा भी आपको पता ही है जो, अ, एग्जीक्यूटिव है उसकी जवाबदेही लेजिस्लेचर को बनती है। Executive is responsible to the legislature. तो इससे क्या होगा, इससे जितने भी पॉलिसीज लागू हो रही हैं वो अच्छे ढंग से उनको वो लागू करवाई जा सकती हैं, क्योंकि कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म अगर ना किया जाए हमारी डेमोक्रेसी में तब तक वो सरकारें हैं वो अच्छे ढंग से काम नहीं कर सकती। तो इसलिए जो अपोजिशन पार्टी है वो बहुत ही क्रिटिकल रोल प्ले करती हैं हमारे डेमोक्रेसी में। तो यहाँ पर आपको एक लेटर भी दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि हमारा जो पार्लियामेंट सेशन है वो क्वेश्चन आवर्स से शुरू होता है, ठीक है, क्वेश्चन आवर्स से शुरू होता है कि यहाँ पर हम प्रश्न पूछते हैं। कौन प्रश्न पूछते हैं, जो भी एम एल एज होते, अ, एम पीज होते हैं, जो भी सांसद होते हैं, वो प्रश्न पूछते हैं कि आपने ये काम क्यों नहीं किया, आप ये काम कब करवा रहे हैं, ठीक है, अगर, अगर काम शुरू करवा दिया है तो आपने अभी तक किया क्या क्या है। तो ये ऐसे क्वेश्चन यहाँ पर आपको एक देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है Manoj Rajoria, will the minister of women and child development be please to state कि आप क्या ये बात बताएंगे कि यहाँ पर जो सरकार ने जितने भी यहाँ पर काम किए, जितने भी स्कीम्स लॉन्च की हैं बच्चों के लिए, वो उनके बारे में थोड़ी डिटेल दीजिए। अगर नहीं, अगर कर दिए हैं तो उनके बारे में डिटेल दें, अगर नहीं दिए तो क्यों नहीं किए अभी तक। तो यहाँ पर इन्होंने, इनके जो मिनिस्टर हैं, इन्होंने जवाब दिया है कि हमने इतनी सारी स्कीम चलाई हुई हैं। जैसा कि आपको पता ही है कि वो अपने, अपनी पार्टी को डिफेंड करने की कोशिश तो करेंगे ही ना, अपनी जो भी उनकी सरकार चल रही होगी। The government gets valuable feedback and kept on its toes by the question asked by the MPs. इसका क्या मतलब कि यहाँ पर जो भी नियम फैसले लिए, लिए जाएंगे उसका जो अप्रूवल है वो पार्लियामेंट को देना पड़ेगा। और पार्लियामेंट में कौन-कौन लोग होंगे, जिन लोगों को हमने चुना होगा, जो भी वहाँ पर 543 पर्सन होंगे, 545 वहाँ पर जितने भी सांसद होंगे, ठीक है, उनका मैक्सिमम उनका अप्रूवल चाहिए होता है। अगर वो पार्लियामेंट ने अप्रूव कर दिया तो उस हिसाब से वो नियम कानून बन जाएगा, नहीं तो नहीं बनेगा। तो इससे क्या हो रहा है, जो पार्लियामेंट है control guides and inform the government, तो ये इसका काम करते हैं। अब तीसरा काम क्या है कि ये जो कानून बनाए, बनाने का काम है वो कौन करता है, ये पार्लियामेंट करते हैं। तो यहाँ पर आपको पता है कि जो कानून बनाने का काम वो पार्लियामेंट करते हैं। इसके बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में बहुत ही डिटेल से पढ़ेंगे। Who are the people in parliament, कि जो पार्लियामेंट में लोग होते हैं वो आते कहाँ कहाँ से हैं। तो यहाँ पर जो पार्लियामेंट में जो वो लोग आते हैं इनको हम लोग ही चुनकर भेजते हैं। वो अलग-अलग पार्टी से, अलग-अलग ग्रुप से, ठीक है, वो बिलोंग करते हैं। तो वो कैसे कैसे आते हैं, जो पार्लियामेंट में जो लोग आते हैं चुनकर वो डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ रूरल मेंबर होंगे, ठीक है, कुछ शहरी लोग होंगे, शहरी वाले इलाकों से आए होंगे, कुछ गांव वाले इलाके से आए होंगे। और यहाँ पर जो यहाँ पर लोग आए होंगे इनको फिर इलेक्ट, इलेक्ट करके ही भेजा जाता है ना। So there has also been an increase in political participation from the Dalits and backward classes. कि अब हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, कि जैसे कि दलित्स और बैकवर्ड क्लासेस हैं, इनमें से भी लोग अब चुनकर आने लगे हैं। और अब अगर हम बात करें दो, सतारह, सतारहवीं लोकसभा इलेक्शंस की जो 2019 में हुआ था, तो इसमें लगभग 67.11, ठीक है, सतासठ पॉइंट ग्यारह लगभग प्रतिशत इतने लोगों ने वोट दिया था, ठीक है, हंड्रेड प्रतिशत में से, हंड्रेड प्रतिशत में से लगभग सतासठ प्रतिशत लोगों ने वोट दिया था। बट एक कुछ टाइम से देखा जा रहा था कि जो भी डेमोक्रेसी में जितने भी लोग चुनकर आ रहे हैं वो रिफ्लेक्शन नहीं है सोसाइटी की। क्यों ऐसा इन्होंने क्यों लिखा हुआ है? क्योंकि उन्होंने रियलाइज़ किया कि जो भी यहाँ पर हमें लोग यहाँ पर आ रहे हैं वो हर कम्युनिटी से नहीं है, ठीक है, वो कुछ स्पेसिफिक लोग ही हैं। तो इसलिए ऐसा क्या किया गया, तो ऐसा इन्होंने कुछ इन बातों को ध्यान में रखते हुए इन्होंने सीट रिजर्व कर दी थी पार्लियामेंट में। इस, इसको करने से क्या हुआ कि जो एससी और एसटीज़ हैं, इन लोगों, इनके हित में सोचने वाले लोग हैं, ठीक है, उनको भी आगे आने का मौका मिला। और अब हमें देखने को मिलता है कि जो एमपीज़ हैं, ठीक है, जो सांसद हैं, इन कम्युनिटी से भी अब चुनकर आते हैं कि जो कि आदिवासी और जो दलित्स होते हैं, इनका जो हित है उसको पार्लियामेंट में रखते हैं। और अभी हमने काफ़ी टाइम से ये भी देखा था, ये भी हमें देखने को बात आ रही थी कि जो reservation of seats of womens है, महिलाओं के लिए जो रिजर्वेशन है वो पार्लियामेंट में बहुत ही ज़्यादा कम है, ठीक है, बिल्कुल ना के बराबर ही कह सकते हैं कि लगभग साठ साल पहले की बात करें तो सिर्फ चार प्रतिशत जो सांसद हैं, ठीक है, पार्लियामेंट में वो चुनकर आया करती थी, और अभी तक इनकी जनसंख्या वो सिर्फ ग्यारह प्रतिशत ही हुई है। क्यों इतना कम क्यों? अगर वही बात करें तो बाकी का मतलब 89 प्रतिशत जो वहाँ पर वो कौन है, वो 89 प्रतिशत पुरुष हैं, मैन है। तो ये हमें क्या दर्शा रहा है कि यहाँ पर थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेटरी एक्शन देखने को मिल रहा है। ये जो वुमेन्स का शेयर है, ठीक है, यहाँ पर सांसद में बहुत ही ज़्यादा कम है। तो ये मुद्दा तो काफ़ी टाइम से ही उठाया जा रहा है, बट ये अभी भी वहीं पर है, वहीं पर अटका हुआ है। तो यहाँ पर ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं कि जो अभी सॉल्व नहीं हुए, तो हमें ये भी समझने की ज़रूरत पड़ती है कि महिलाओं का जो शेयर है इतना कम क्यों है। तो ये अब हमें सरकार को ही सोचना चाहिए कि ऐसे कदम उठाए जाएं कि सबको ही प्रोत्साहन मिले। तो ये आपको चैप्टर है ये कैसा लगा, उम्मीद है आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप हमें पूछ सकते हैं। आपको ये सेशन कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको ये हेल्पफुल लगा हो तो आप इसे दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. God bless you all.